टेस्टी फूड recipe हब में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। तो हम ले आ रहे हैं आपके लिए Weight Loss सीरीज़ की रेसिपीज़। तो यहाँ पर बहुत ही हेल्दी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि है एक quinoa की रेसिपी। ये Weight Loss recipe बहुत ही टेस्टी हेल्दी है और आप इसको अपनी बॉडी में इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है और इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं, फाइबर एंड प्रोटीन्स भी है। तो कैसे बनाते हैं इसे, अब हम इसको आपको शेयर करते हैं। यहाँ पर हमने एक बोल ले लिया है और इस बोल में हमने ले लेना है quinoa one cup. One cup quinoa ले लेंगे आप। इसको आपको लगभग एक से दो घंटे सोक करना है। जितना ज़्यादा टाइम आप इसको सोक करेंगे उतना ज़्यादा ये टेस्टी बनेगा। quinoa ग्लूटेन फ्री भी होता है, तो जिन लोगों को ग्लूटेन इंटॉलरेंस है वो भी इसको एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर हमने हाफ कप मूंग दाल ले लिया है, धुली वाली, आप चाहें तो छिलके वाली भी ले सकते हैं। वैसे तो quinoa में प्रोटीन्स होते ही हैं, बट quinoa में और प्रोटीन एडिशनल ऐड करने के लिए हमने यहाँ पे दाल को ऐड किया है। quinoa में फाइबर भी बहुत अच्छे अमाउंट में होता है, बट जो आज रेसिपी हम शेयर कर रहे हैं ये फाइबर डेंस होने के साथ साथ आपके लिए प्रोटीन रिच भी है, बहुत हेल्दी है, इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा। एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी आपके quinoa में तो होती ही है, साथ ही आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। और इस विंटर सीज़न क्यों ना इसे इंजॉय किया जाए, क्योंकि दिन होते हैं छोटे और आपको इस टाइम पर लगती है कभी-कभी कम भूख, तो शाम को हम इसको डिनर में एंजॉय कर सकते हैं। Weight loss, cholesterol, diabetes, fatty liver किसी के लिए भी ये बिल्कुल प्रेफरेबल है। बहुत हेल्दी रेसिपी है। तो कुछ देर सोक करने के बाद देखिए, कम से कम दो घंटा हमने इसको सोक किया है, काफ़ी हद तक इसने मॉइस्चर को अब्जॉर्ब कर लिया है और ये बहुत अच्छे सॉफ्ट हो चुके हैं। जितना ज़्यादा आप इसको सोक कर लेंगे उतना अच्छा ये बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर हमको इसको और न्यूट्रिशियस बनाने के लिए कुछ वेजिटेबल्स चाहिए। यहाँ पर हमने एक कैरेट लिया है जो बड़े साइज़ की है, हमने चॉपर में इसको चॉप कर लिया है। बस एक कुकर में आप इसमें थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल को हीट करेंगे या फिर जो भी ऑयल आप यूज़ करते हैं। घी को मैं एडवाइज़ नहीं करूँगी, पर जिन लोगों को कोलेस्ट्रॉल और डायबिटीज़ वाला इशू नहीं है और वेट रिड्यूस नहीं करना चाहते हैं वो घी को एंजॉय कर सकते हैं। इसमें थोड़े से डालेंगे आप क्यूमिन सीड्स यानी कि ज़ीरा और थोड़ा सा मस्टर्ड सीड्स यानी कि सरसों के दाने आपको इसमें ऐड कर देने हैं। थोड़ी सी हींग अच्छे डाइजेशन के लिए आपको ऐड करनी है। साथ ही अब यहाँ पे हमने वेजिटेबल्स को सौते करना है। वेजिटेबल्स जो हमने लिया है वो है आपका कैरेट, जो कि हमने एक बड़े साइज़ की कैरेट ली है। इसको आप सौते कर लेंगे। साथ ही इसको और बेहतर करने के लिए और प्रोटीन और बढ़ाने के लिए हमने यहाँ पे फ्रेश मटर का यूज़ किया है। तो फ्रेश मटर हमने लिया है वन कप। इसको अच्छे से आप सौते कर लेंगे।
इसी के साथ आपके पास जो भी वेजिटेबल्स है, बीन्स एक्सेट्रा, वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे कैप्सिकम है, बीन्स मैंने रात की वजह से ऐड नहीं किया है। कभी-कभी ज़्यादा फाइबर लेने से कुछ लोगों को इंडाइजेशन भी हो जाता है, तो इस बात का भी ध्यान रहे। अगर आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है तो इस recipe को लंच में इंजॉय करें। यहाँ पर हमने दो टमाटर को बारीक चॉप किया था, कुछ इस तरह से मैश ही हो गए। अगर आपको किडनी स्टोन का इशू है तो आप इसके सीड्स रिमूव कर दें, यानी कि डीसीडेड टमाटोज़ का यूज़ करना है। और एक बार अभी तक फिर से आपने चैनल अगर सभी सब्सक्राइब ही नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसमें एक चम्मच हल्दी डाल दें। चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फेसबुक पर भी आप हमें फॉलो कर लीजिए, जहाँ पर रील्स और बहुत सारी पोस्ट हम शेयर करते हैं। यहाँ पर हमने रेगुलर मिर्च नहीं डाली है, यानी कि पाउडर नहीं डाला है। हमने यहाँ पे डाला है ग्रीन चिली, दो ग्रीन चिली को हमने यूज़ किया है। इसको पका लेंगे। हमने इसको पकाने के लिए इसको ढक्कन बंद कर दिया है, तो कम से कम एक विसल के आप पका सकते हैं। आप चाहें तो इसको कवर करके भी पका सकते हैं। काफ़ी हद तक वेजिटेबल्स भी कुक हो गई हैं, मसाला भी कुक हो गया है। अब हम इसमें नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो टेस्टी फूड recipe हब को सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए। लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब हमने जो सोक किया हुआ quinoa था और दाल थी वो इसमें ऐड कर देनी है। इसको भी वेजिटेबल्स के साथ में और मसालों के साथ में अच्छे से कुछ देर के लिए सौते कर लेना है ताकि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब आप इसमें क्या ऐड करेंगे, इसमें सॉल्ट ऐड करना है और तो इसमें और कुछ रिक्वायरमेंट ऐड करने की है नहीं। आप लास्ट में ज़रूर एक चीज़ और टिप मैं बता दूंगी आपको क्या करना है। तो इसको थोड़ी देर के लिए सौते कर लेना है। अगर आप लिक्विड ही खिचड़ी बना रही हैं तो इसमें पानी ज़्यादा ऐड करें, अगर आप ड्राई बनाना चाहते हैं तो पानी कम ऐड करें, क्योंकि काफ़ी हद तक एब्जॉर्ब हो चुका है। तो ये आपके कम से कम 500 टू 700 एम एल तक वाटर आप इसमें ऐड करके इसको कुक कर सकते हैं। हमने सॉल्ट डाल दिया एज़ पर द टेस्ट. आप चाहें तो रॉक सॉल्ट या ब्लैक सॉल्ट का यूज़ कर सकते हैं। हमने दो विसल के बाद इसको ओपन किया था, तो देखिए कुछ इस तरह से ये कुक हो गया है। आपके कुकर में जो भी जैसे भी डिपेंड करता है, दो से तीन विसल तक ये पक जाता है। तो मेरे लिए जो कंसिस्टेंसी चाहिए मुझे बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ गई है और बहुत अच्छे से quinoa पक भी गया है। मैं इसको सर्विंग बाउल में डाल रही हूँ और मैं इसको इंजॉय कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे ग्रीन चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं या फिर दही के साथ। तो मैं तो इसको प्लेन ही ले रही हूँ क्योंकि मैं इसे डिनर में बना रही हूँ और आपके साथ भी ये recipe शेयर कर रही हूँ। इसको थोड़े से धनिए पत्ती के साथ में आप गार्निश करें। बहुत ही टेस्टी डिलीशियस सी recipe weight loss की तैयार है। फैटी लीवर, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल सब के लिए बहुत ही हेल्दी recipe है। बच्चे भी इसको एंजॉय करेंगे, तो ज़रूर इस recipe को ट्राई करें। साथ ही साथ आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सेहत डिलाइट को, टेस्टी फूड recipe हब को ज़रूर फेसबुक पर फॉलो कीजिए। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट recipe में।